मैच का क्या अपडेट है?
स्कोर तो देखो फटाफट Cric Rocket पे फटाफट।
Cric Rocket download now.
Okay viewers, तो भारतीय क्रिकेट बोर्ड जो है अब एक नए कोच की तलाश में है। राहुल द्रविड़, हम सबको पता है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद वो नहीं रहेंगे भारतीय टीम के Head Coach. उन्होंने ऑलमोस्ट जो है इस चीज़ से आपको नकार दिया है और उन्होंने बोला कि मैं नहीं चाहता हूँ कि अगली बार भी आ, मैं भारतीय टीम के साथ जुड़ा रहूँ। तो एक ये चीज़ है। दूसरी ये चीज़ है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने ऑलरेडी जो है एप्लीकेशंस जो है वो आपको साझा कर दिए हैं और तमाम लोगों से बातचीत भी शुरू हो गई है। अब देखना ये है कि क्या बीसीसीआई वो हमारे जो भारतीय कोच हैं उनके साथ जाती है या फिर कोई विदेशी कोच राहुल द्रविड़ की जगह भारतीय टीम के साथ जुड़ेगा। 27 तारीख डेडलाइन है आ, उस एप्लीकेशन को भरने के लिए और उसके बाद स्क्रूटनी होगी, शॉर्ट आउट किए जाएंगे candidates और फिर होगा इंटरव्यू। ये एक प्रोसेस है। लेकिन क्या बीसीसीआई इस वक्त ये सोचकर चल रही है कि आईपीएल में जो कोचेज़ हैं, जो टीम्स के साथ हैं, उनको अप्रोच किया जाए, जिसमें बहुत सारे विदेशी कोचेज़ भी हैं, लेकिन और साथ ही साथ क्या ये भी उनके दिमाग में है कि क्या हम अपने ही देश के किसी you know former cricketer को भारतीय टीम के साथ जोड़ें। तो कुछ नाम हैं जिनकी लगातार चर्चा हो रही है और स्पोर्ट्स तक पर हमने आपको पहले भी बताया था कि कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जिनको बीसीसीआई अप्रोच कर सकती है या फिर कर रही है। हाल फिलहाल में हमने देखा कि gautam gambhir जो कि अभी केकेआर के मेंटोर हैं, उनके साथ कुछ बातचीत ज़रूर हुई है, लेकिन Gambhir की तरफ से कुछ रिस्पांस अभी तक आया नहीं है। यानी कि वो एक सेकेंडरी थॉट हो सकता है कि gautam gambhir भी सोचें कि भाई अभी तो मैं केकेआर के साथ जुड़ा हूं और क्या अभी आ, मैं ये सारा जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको छोड़कर भारतीय टीम के साथ जुड़ पाऊंगा। तो एक ये भी चीज़ होगी कि gautam gambhir थोड़ा टाइम लें, एक दोबारा बीसीसीआई और Gambhir की बात हो, फिर हमें पता लगेगा कि एग्जैक्टली जो सोच है वो कहाँ तक पहुँच रही है। इसके अलावा हमने देखा कि बीसीसीआई ने Fleming को भी अप्रोच किया था और वहाँ से अभी अभी तक कोई रिस्पॉन्स नहीं है। तीसरा जो नाम अभी सामने आ रहा है वो है महेला जयवर्धने का। जयवर्धने को अगर आपको याद हो तो 2021 में भी भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने अप्रोच किया था और उस वक्त जयवर्धने ने इस ऑफर को टर्न डाउन कर दिया था, उन्होंने मना कर दिया था भारतीय टीम के साथ जुड़ने के लिए। तो क्या जिस खिलाड़ी को ने पहले ही बीसीसीआई को टर्न डाउन किया हुआ है, उस खिलाड़ी के साथ, उस कोच के साथ दोबारा बीसीसीआई जाना चाहेगी? बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टीम का कॉम्बिनेशन भी ध्यान में रखना पड़ता है क्योंकि भारतीय टीम के साथ किसी कोच को जुड़ना इतना आसान नहीं है। उसको देखना पड़ेगा कि भाई किस तरीके से टीम के साथ एक जेल हो, एक बॉन्डिंग हो और फिर टीम उसी you know positive way में आगे बढ़े। तो कुछ ये नाम हैं जिनके साथ बातचीत हुई है, चर्चा चल रही है। 27 तारीख के बाद एग्जैक्टली पता लगेगा कि जब एप्लीकेशंस आ जाएंगे और जब स्क्रूटनी शुरू होगी तो हमें पता लगेगा कि किन किन लोगों ने अप्लाई किया है। अभी फ़िलहाल बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको आप कह सकते हैं कि बीसीसीआई बात कर सकती है या की है, लेकिन हाल फ़िलहाल में आप अगर बहुत आप ये मान के चलें कि हाँ ये हो ही रहा है, ऐसा अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। सिर्फ ये है कि हाँ बीसीसीआई कुछ एक आधा you know former players अलग अलग देशों के उनसे बातचीत कर सकती है और कर भी रही है, लेकिन एग्जैक्टली हमें 27 के बाद पता चलेगा कि किन किन जो है लोगों ने एप्लीकेशन डाली है इस पोजीशन के लिए, और हम आपको तब इसकी पूरी जानकारी देंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल तीन नाम जो है वो हमने बताया आपको, gautam gambhir, महेला जयवर्धने और Fleming, ये तीन नाम हैं चर्चा में चल रहे हैं। अब इनमें से ही कोई बनता है कोच या फिर कोई नया नाम जुड़ता है, वो भी अपने आप में एक देखने वाली बात होगी। लेकिन जल्द ही आपको Sports Tak पर इसकी सारी जानकारी मिलेगी। तो फिलहाल आप मुझे इजाज़त दीजिए और तमाम और भी अपडेट्स के लिए Sports Tak को ज़रूर देखते रहिए।